Hello everyone, welcome to deeplylearn. आज हम बात करने वाले हैं Pixel या MegaPixel, ये क्या होते हैं। आप अपने फ़ोन में देखते होंगे कि 5 MegaPixel का कैमरा है, 10 MegaPixel का है, 20, 30, 40, 50, अभी तो 120 MegaPixel के भी कैमरे आने लगे हैं। तो आखिर ये MegaPixel है क्या? आपके मन में भी आता होगा कि ठीक है, इस फ़ोन में बहुत ज़्यादा MegaPixel का कैमरा है तो क्या ये बहुत अच्छा है? ऐसा बिल्कुल नहीं है। अच्छा हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है। तो वही हम जानेंगे इस video में कि Pixel आखिर है क्या। A pixel is the smallest unit of digital image or graphic that can be displayed and represented on a digital display service. इसका मतलब क्या है कि जो Pixel है वो हमारे डिजिटल इमेज का या डिजिटल ग्राफिक्स का सबसे स्मॉलेस्ट यूनिट है। आपके स्क्रीन पे जो कुछ भी दिखाई देता है, जैसे इस स्क्रीन पे ही आपको जो ये video में आप देख रहे हैं इस टाइम पे, इसमें भी छोटे-छोटे Pixel यूज हुए हैं। ये जब pixels मिलियंस में एक साथ आते हैं तो कोई इमेज या video फॉर्म होता है जो कि आपके स्क्रीन पे दिखता है। अभी करंट में जो मेरा आप ये video देख रहे हैं, इसमें भी समझिए कि मिलियंस ऑफ pixels का यूज हो रहा है, मिलियंस ऑफ pixels एक साथ हैं जो कि डिफरेंट कलर एमिट कर रहे हैं। और ये जो कलर हैं, ये जो सब Pixel के थ्रू ये एमिट होते हैं और ये मेनली तीन कलर ही होते हैं, रेड, ग्रीन एंड ब्लू, जिनको हम आरजीबी भी बोलते हैं शॉर्ट में। और इन्हीं तीन कलर के मिक्सचर से जब ये तीन कलर मिलते हैं और डिफरेंट इंटेंसिटीज पे ये डिफरेंट डिफरेंट कलर को फॉर्म करते हैं। आप अपने स्क्रीन पे देख रहे होंगे कि मेरे जो फॉन्ट्स हैं, लाइक कुछ ब्लैक हैं, कुछ हमारे रेड हैं। इधर ये आप देख सकते हैं Pixel, आप समझ सकते हैं कि ऐसे ही होते हैं, वो आपके स्क्वायर हो सकते हैं या डॉट हो सकते हैं। ये दो इमेज है, इसमें आप देख सकते हैं इस तरह के Pixel होते हैं। और ये जो सब Pixel हैं ये हमारे तीन कलर एमिट करते हैं। तीन कलर का जब मिक्सचर होता है तो डिफरेंट अदर कलर्स फॉर्म होते हैं जो कि हमारे स्क्रीन पे दिखते हैं। Pixel को हम पिक्चर एलिमेंट भी बोलते हैं। Pixel का जो पिक्स है इसको पिक्चर होता है इससे, और जो ईएल है उससे एलिमेंट होता है। तो pixel is also known as a picture element. अभी ये Pixel काम कैसे करता है और उसका हम यूज कैसे करते हैं इसके बारे में देखते हैं। The number of pixels determines the resolution of a computer monitor or TV screen, and generally the more pixels, the clearer and sharper the image. इसका मतलब क्या है कि जो भी आपके स्क्रीन का, वो कंप्यूटर का मॉनिटर हो सकता है, टीवी स्क्रीन हो सकता है, आपका मोबाइल फ़ोन, आपका लैपटॉप, कुछ भी हो सकता है। जैसे मान लीजिए आपके पास एक टीवी है, आप बोलते हैं कि मेरा टीवी एच डी टीवी है। एच डी टीवी कहने का मतलब क्या है, उसका अगर आप देखेंगे तो एक रेजोल्यूशन होगा, लाइक ये 720 है, 1280 इंटू सेवन ट्वेंटी है, या फिर 1080 Pixel का है। 1080 जनरली क्या होता है, 1920 इंटू 1080।
इसको ये हमारा एच डी क्वालिटी का जो आता है नॉर्मल एच डी, इसको बोलते हैं 1080 Pixel भी बोलते हैं। जो स्मॉलेस्ट पी होता है, जो लोअर केस में पी होता है, ये प्रोग्रेसिव स्कैन इसको बोलते हैं, progressive scan, P stand for progressive scan. तो जो आपका टीवी है उसका जो लेंथ है, लाइक एक लेंथ एंड विड्थ, ये दो हैं आपके, 1920 आपका लेंथ हो गया और 1080 आपका विड्थ हो गया, यानी लंबाई एंड चौड़ाई। तो आप ऐसा समझिए कि आपके टीवी में छोटे-छोटे अगर डॉट्स बनाया जाए तो 1920 आपके लेंथ में डॉट हो गए और 1080 हॉरिजॉन्टल आपके डॉट हो गए, सॉरी वर्टिकल, हॉरिजॉन्टल में 1920 और वर्टिकल आपके 1080 डॉट हो गए। और इनको आप मल्टीप्लाई करेंगे तो जितना Pixel आपका फॉर्म होगा, फॉर एग्जांपल 1920 और 1080 का अगर आप करेंगे तो ये लगभग आपके दो लाख तिहत्तर हजार छह सौ होंगे, बीस लाख तिहत्तर हजार छह सौ होंगे pixels. तो इतने छोटे-छोटे pixels अगर आप कोई टीवी स्क्रीन या लैपटॉप स्क्रीन अगर आपका वो 1080 Pixel रेजोल्यूशन का है तो इतने pixels को वो कंज्यूम करेगा, इतने pixels को होल्ड करेगा। तो सिंपल सा मतलब कि अगर आपके Pixel ज़्यादा हैं तो आपका जो इमेज है वो ज़्यादा क्लियर होगा और शार्प होगा, क्योंकि ये जो Pixel है ये जो लाइट को एमिट करते हैं, इन्हीं से आपको लाइट आता है और उससे आपको इमेज दिखता है। तो हमारे Pixel लाइट को एमिट करते हैं और उससे इमेज फॉर्म होता है। मल्टीपल Pixel जब आते हैं एक साथ में तो आपका इमेज, video, ये सारी चीज़ें आपके स्क्रीन पे फॉर्म होती हैं। 4K video जो रेजोल्यूशन होता है वो क्या है कि जो HD है, जो हमारा स्टैंडर्ड है H D nineteen twenty into one zero eight zero, उसका 4 टाइम है। यानी कि अगर नॉर्मल एच डी की बात करें तो उसमें आपके बीस लाख तिहत्तर हज़ार मेगा Pixels हैं, उसमें डॉट्स हैं, तो 4K में क्या होगा, लगभग अस्सी हज़ार, अस्सी लाख, लगभग अस्सी लाख डॉट्स होंगे। कुछ और कॉमन रेजोल्यूशन जो हम अपने मोबाइल डिवाइसेज में या लैपटॉप में देखते हैं वो क्या है, आपने देखा होगा 480 Pixel. ये 480 Pixel क्या है, ये होता है 640 इंटू चार सौ अस्सी, छः सौ चालीस लेंथ, 480 विड्थ, यानी हॉरिजॉन्टल है आपका 640, वर्टिकल है 480। इसको आप मल्टीप्लाई करेंगे, जितना रिजल्ट आएगा उतने Pixel आपके स्क्रीन में कंज्यूम हो रहे हैं। 720 की बात करें तो ये होता है 1280 इंटू सेवन ट्वेंटी, जो कि सबसे बेसिक एच डी क्वालिटी होता है। 1440 Pixel की बात करें, ये होता है आपका quarter H D, Q H D. इसका जो रेजोल्यूशन होता है वो होता है 2550 इंटू चौदह सौ चालीस। ये जनरली पीसी गेमिंग मॉनिटर्स में यूज होता है। 4K video जो रेजोल्यूशन होता है ये होता है आपका U H D, like ultra H D, और इसका जो रेजोल्यूशन होता है वो होता है अड़तीस सौ चालीस इंटू इक्कीस सौ साठ Pixel. अब इसको मल्टीप्लाई करेंगे जो आपका रिजल्ट आएगा ये लगभग 80 से अस्सी बयासी लाख के आसपास आपका आएगा। इतने आपके छोटे-छोटे डॉट आपके स्क्रीन में रहेंगे।
अभी बात करते हैं कि एक जो आपका Pixel है वो कितना, एक Pixel कितना बड़ा होता है। तो physical size of a pixel depends on the set resolution for the display screen. इसका मतलब क्या है कि जो अभी हम देख रहे थे ये जो रेजोल्यूशंस हैं, लाइक अगर बात करें 480 Pixel, 720, जो भी आप कोई एक लीजिए, फॉर एग्जांपल हम 720 Pixel लेते हैं। आपने कोई टीवी खरीदा, उसका जो स्क्रीन है अगर उसका रेजोल्यूशन 720 इंटू बारह सौ अस्सी इंटू सात सौ बीस है, 720 Pixel का रेजोल्यूशन है, तो इसका जो पिक्सल्स होंगे वो क्या है कि depend on the resolution for the display screen. If the display is set to its maximum resolution, the physical size of a pixel will equal the dot pitch. इसका मतलब क्या है, सिंपल सा, कि अगर आपके स्क्रीन का रेजोल्यूशन मैक्सिमम सेट है, लाइक आपने अपने स्क्रीन को जूम आउट या जूम इन नहीं किया है, जो नॉर्मल आपके टीवी का स्क्रीन है, अगर आप कंप्लीट स्क्रीन का यूटिलाइज कर रहे हैं तो उसका जो डॉट होगा उसके इक्वल आपका एक Pixel का साइज होगा। उसमें जो छोटे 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 जो हम बोल रहे हैं कि 1280 इंटू सात सौ बीस से जितने डॉट बन रहे हैं तो एक Pixel का साइज उस एक डॉट के बराबर होगा। But if the resolution is set to something less than maximum resolution, जैसे मान लीजिए आपने उसको थोड़ा सा जूम इन कर दिया है तो स्क्रीन साइज थोड़ा सा कम हो गया, तो स्क्रीन साइज जब कम हो गया तो Pixel का साइज बड़ा हो जाएगा, क्योंकि अब ऐसा समझिए कि छोटे से एरिया में आपके उतने डॉट्स हैं और जो पिक्सल्स है, अब एक Pixel जो पहले एक डॉट के बराबर था, इस एरिया आपने छोटा कर दिया तो मल्टीपल डॉट्स मिलके आपके एक Pixel को बनाएँगे। हो सकता है दो डॉट मिलके अभी एक Pixel बनाएगा, क्योंकि उतने पिक-, उतने डॉट्स को कवर करने हैं, जितना डॉट आपके रेजोल्यूशन को कम करने की वजह से रेजोल्यूशन कम हो गया, बट Pixel उतने मैनेज करने हैं, तो आपके दो डॉट मिलके समझ लीजिए कि आपका एक Pixel बनेगा, तो Pixel का साइज इस केस में आपका इंक्रीज हो जाएगा। अभी बात करते हैं MegaPixel, जो कि बहुत ही कॉमनली यूज टर्म है, हर जगह हम बोलते हैं 10 MegaPixel, बीस MegaPixel, ये क्या है? तो जो Pixel है उसी को हम अगर आपने 10 लाख Pixel एक साथ लेके आ गए तो उसको हम बोलेंगे MegaPixel. अब megapixel is a million pixel. The term megapixel comes up most often in photography. However, screen resolution can be measured in megapixel. For example, 4K is approximately 12 megapixel. इसका, इस सेंटेंस का सिंपल सा मतलब ये है कि अगर आपने 10 लाख 1 मिलियन Pixel लाया तो वो बनेगा आपका 1 MegaPixel, और जो स्क्रीन का रेजोल्यूशन होता है उसको भी आप MegaPixel में मेजर कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल जो अगर आपका 4K है तो 4K होने का मतलब क्या है कि 12 MegaPixel का ये है। एक MegaPixel में क्या है कि भाई 10 मिलियन पिक्सल्स हैं, तो 12 MegaPixel में 120 मिलियन पिक्सल्स होंगे। वैसे ही 1080 Pixel का कोई स्क्रीन है तो वो आप समझिए कि 2.1 MegaPixel का है।
फोटोग्राफी में क्या होता है कि in photography megapixels typically refer to the resolution of an image and the number of image sensor elements in digital cameras. इसका मतलब क्या है कि जो आपके इमेज का रेजोल्यूशन है refers to the resolution of an image and the number of image sensor, और जो आपके इमेज का सेंसर आपके डिजिटल कैमराज में लगा हुआ है उस पे ये रिफर करता है, उसको ये मतलब, अ, दिखाता है। In photography megapixels typically refer to the resolution of an image and the number of image sensor, उसको हम फोटोग्राफी में MegaPixel बोलते हैं। फॉर एग्जांपल जैसे मान लीजिए सोनी का ये एक कैमरा है A seven triple triple I can make 24.2 megapixel photos which is 24 lakh, अब ये अमाउंट जितना है इतना Pixels वो क्रिएट करता है। अभी दो टर्म है Pixels के फॉर्म में या इमेज की जब भी बात करते हैं तो दो टर्म आते हैं, पीपीआई एंड डीपीआई। ये क्या है कि screen image sharpness is sometimes expressed as pixels per inch, जिसको बोलते हैं पीपीआई, एंड डॉट्स पर इंच जिसको बोलते हैं डीपीआई। दोनों सिमिलर ही हैं, बट इस इनका डिफरेंस क्या है, जैसे देखिए एक इंच में कितने Pixel हैं ये हो गया आपका पीपीआई, और एक इंच में कितने डॉट्स हैं ये हो गया आपका DPI. PPI is the number of pixels contained in 1 inch of a digital image and DPI is the number of printed dots within 1 inch of a printed image. Main difference क्या है कि PPI is the quality of a digital image displayed on the screen. अभी जैसे आप स्क्रीन पे ये video देख रहे हैं तो आपको जो भी ये video दिख रहा है इस केस में इसका जो भी क्वालिटी है ये पीपीआई पे डिपेंड कर रहा है, यानी कि एक इंच एरिया में हमारे एक इंच एरिया में कितने Pixels हैं इस पे डिपेंड कर रहा है कि हमारा क्वालिटी कितना है। जितना ज़्यादा Pixels होंगे पर इंच एरिया, पीपीआई जो है जितना ज़्यादा होगा आपके इमेज की क्वालिटी उतनी अच्छी होगी। जैसे आप जूम करेंगे, जूम आउट करेंगे तो आपका इमेज फटेगा नहीं। और डीपीआई क्या होता है कि अगर आप किसी इमेज को पेपर पे प्रिंट कर रहे हैं, लाइक जो हार्ड कॉपी हम लेते हैं, प्रिंटेड इमेज लेते हैं, उसमें क्या होता है डीपीआई के बेसिस पे उसका क्वालिटी डिपेंड करता है। अगर डीपीआई ज़्यादा है तो प्रिंटेड इमेज का क्वालिटी बेस्ट होगा, ज़्यादा बेटर क्वालिटी होगा, अदरवाइज उस हिसाब से क्वालिटी डिक्रीज होगी। ये हमारे कुछ Pixels के एग्जाम्पल है। Pixel आप समझिए इस तरह से हो सकते हैं, जैसे ये यहाँ पे है, ये हमारे स्क्वायर टाइप के Pixels हैं, ये क्या है यहाँ पे डॉट टाइप के Pixels हैं, और मल्टीपल Pixels मिलके आपके कलर देखिए डिफरेंट कलर बनाते हैं, वो इमेज फॉर्म करते हैं। तो इस तरह से Pixel हमारा एक डॉट भी हो सकता है, स्क्वायर हो सकता है, और Pixel कुछ नहीं है, जस्ट आपका जो रेजोल्यूशन है उसमें कितने डॉट्स अवेलेबल हो सकते हैं, कितने स्क्वायर अवेलेबल हो सकते हैं उतने एरिया में, वही है आप हमारा Pixel. उसका जो बेसिक यूनिट है एक डॉट जो है उसको आप बोल सकते हैं कि ये हमारा एक Pixel है छोटा सा।
वैसे मल्टीपल Pixel मिलते हैं तो आपके MegaPixel ये बनते हैं। तो इस video में फिलहाल के लिए इतना ही। आपको कुछ और इंटरेस्टिंग टॉपिक पे डिस्कशन चाहिए, एक्सप्लेनेशन चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए। So thanks for watching, please subscribe, like and share.